क्या कहता है 1.8 में, the book and records of the Anand manufacturing company present the following data. Labour cost देता है, डायरेक्ट लेबर 16,000। डायरेक्ट लेबर कहां आएगा आपको पता है, डायरेक्ट 16,000, बस आपको पुट करना है। डायरेक्ट लेबर के बाद आपको देता है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड 56,000। देखो क्या दे दिया इसने, डायरेक्ट यहां की इंफॉर्मेशन दी इसने जो हम हर बार निकालते थे। आगे क्वेश्चन में देता है आपको ओ, आ, इसके बाद कहता है इन्वेंट्री रॉ मटेरियल का, डब्ल्यू आई पी का, एफ जी का। तो ओपनिंग स्टॉक यहाँ प्लस और माइनस क्लोजिंग, ओपनिंग और माइनस क्लोजिंग, ये रॉ मटेरियल का रहेगा। क्लियर। तो ओपनिंग है 8000, क्लोजिंग है 8600, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और 8600 माइनस का 8600, 8600 माइनस का, ठीक है। डब्ल्यू आई पी का देता है तो एक ना हमें हेडिंग जनरेट करना पड़ेगा। यहाँ मैं थोड़ा सा स्पेस कम लूंगा, मैं यहां लिख दिया मैंने ग्रॉस फैक्ट्री कॉस्ट, इसके बाद हमारा लिख जाएगा नेट फैक्ट्री कॉस्ट। इन दोनों के बीच में जो गैप है यहाँ पे डब्ल्यू आई पी आएगा, प्लस ओपनिंग डब्ल्यू आई पी और minus closing W I P. Opening W I P आपके बुक में कितना दे रखा है, 8000, 8000। क्लोजिंग माइनस कर देंगे, माइनस 12000। फर्स्ट क्लास देखोगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा ये बिल्कुल, फिर तो लगेगा पता नहीं, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। फिनिश गुड्स का भी दे रखा है, तो फिनिश गुड्स कहाँ डील करता है, यहाँ पे, प्लस ओपनिंग एफजी और माइनस क्लोजिंग एफजी। क्या दोनों का अमाउंट दे रखा है, बिल्कुल आसान हो गया ये काम। तो 14000 और 18000, यहां से भी रिजल्ट जो भी निकलेगा अभी देख लेंगे। आगे देता है सेलिंग एक्सपेंस आपको 3400 रुपए। सेलिंग एक्सपेंस यहां आएगा, सेलिंग एक्सपेंस 3400। इसके बाद देता है आपको जनरल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंस, वो यहां का पार्ट होता है। एडमिन एक्सपेंस, एडमिन एक्सपेंस कितना है आपका, 2600 रुपए। एडमिन एक्सपेंस के बाद आता है आपका सेल फॉर द मंथ। ठीक है भाई, सेल दे रखा है इसने, तो यहां पे लास्ट में लिखते हैं सेल, और ये सेल जो आ गया वो आ गया 75000। चलो, you are required to prepare cost statement manufacturing and, कहता है कि आप कॉस्ट शीट बना दो और goods manufacture and sold profit earn क्या करा ये बताओ, ये इंफॉर्मेशन है। अब देखो मैं कैसे स्टार्ट करूंगा, इसके अंदर ये जोड़ दूं तो हमारा क्या हेडिंग जनरेट हो जाएगा ये, हाँ या ना? मैं थोड़ा ऊपर लिख देता हूं अगर कंफ्यूजन है तो, ये लो, इसमें ये जोड़ दूं तो ये जनरेट होगा, तो कितने होंगे, छप्पन, फिफ्टी नाइन, इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या होगा? प्रॉफिट। बताओ क्या आ गया?
पंद्रह
पंद्रह छह सौ। ये भी रिजल्ट निकाल दिया। अब मुझे यहाँ से यहाँ जाना है तो ये आ गया चार हजार माइनस का। अब बताओ यहाँ से मैं यहाँ कैसे जाऊँ? छप्पन हजार को मुझे यहाँ लेके जाना है, चार माइनस का है तो नीचे से ऊपर जाते हैं तो क्या होता है? ऐड, तो ये कितना हो गया? अब ये क्या है हमारा? प्लस का, यहाँ से मुझे यहाँ जाना है माइनस। तो देखो बड़ा ही आसान है, रिजल्ट मिलता जा रहा है मुझे। अब इसको मैं सॉल्व करूँगा तो माइनस का आएगा चार हजार अगेन। अब मुझे यहाँ से यहाँ जाना है, प्लस चार हजार, ये लो,
थाउज़ेंड फोर हंड्रेड।
ठीक है। अब कोई यहाँ का खर्चा तो है ही नहीं भाई, ग्रॉस का कोई खर्चा नहीं है तो जीरो है ये, ये, ये सेम आ जाएगा। ये अब इसको मैं माइनस प्लस करूँ तो एट सिक्स हंड्रेड। यहाँ से यहाँ जाना है, क्या करें? ये माइनस सोलह हजार और प्लस छह सौ, तो आंसर आ गया छियालीस हजार। तो ये छियालीस हजार पता है क्या होगा? ये परचेज होगा। ये लो, कितना आसान है देखो, ठीक है। यानी एक बार माइंड में फॉर्मेट आ गया, फॉर्मेट लिख लिया, फिर तो फिल करना है और आपको रिजल्ट मिल जाएगा। समझ में आया क्या ये? ठीक है। शायद यहाँ पे सिक्सटी परसेंट भी कुछ कह रहा था, मैंने ध्यान नहीं दिया। कहता है डायरेक्ट लेबर जो है one sixty percent of the factory overhead. तो डायरेक्ट लेबर एक पॉइंट मिसिंग हो गया, चलो फिर दोबारा आ जाएँगे यहाँ, क्या दिक्कत है। कहता है डायरेक्ट लेबर, यानी जो ये डायरेक्ट लेबर दे रखा है वो वन सिक्सटी परसेंट है किसका? तो भाई एक लाख साठ हजार, सोलह हजार वन सिक्सटी परसेंट है तो डिवाइडेड बाई एक सौ साठ, तो वहाँ का कितना होगा? हंड्रेड परसेंट ही होगा। तो आंसर is, ठीक है, नहीं आई समझ में बात। देखो मैं कह रहा हूँ कि ये ना जो दे रखा है, मान लो ये है आपका एक सौ पच्चीस, तो मैं बोल रहा हूँ एक सौ पच्चीस में ना पच्चीस, एक सौ पच्चीस परसेंट है, तो या फिर मैं बोल सकता हूँ चलो फैक्ट्री ओवरहेड, मैं बोल सकता हूँ ये सौ है तो पच्चीस परसेंट जोड़ के ये है तो एक सौ पच्चीस बोलोगे। मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ जो एक सौ पच्चीस है ना इसमें पच्चीस परसेंट पहले से ये जुड़ा हुआ है, यानी जो एक सौ पच्चीस परसेंट है वो इसका किसका एक सौ पच्चीस परसेंट है, फैक्ट्री ओवरहेड का, तो निकाल सकते हो। तो सेम यहाँ बोला ये सोलह हजार जो है एक सौ साठ परसेंट किसका है, फैक्ट्री ओवरहेड कितना होगा हंड्रेड, तो यहाँ से दस, तो यहाँ पर लिखेंगे दस। अब क्या आ जाएगा इक्यावन हजार, ऊपर जाएँगे तो इक्यावन में सोलह माइनस करेंगे इक्यावन चार सौ में सोलह माइनस करेंगे क्या आएगा, पैंतीस हजार चार सौ, और प्लस कर देते हैं छह सौ, छत्तीस हजार रुपए इसका आंसर आ गया। समझ में आया क्या कैसे करना है? देखिए आप नोट करिए इसको, बुक में आप सॉल्यूशन देख सकते हो, ऊपर लास्ट में इन्होंने कंबाइन निकाल दिया है जिसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप कैसे करोगे।